Welcome back to our YouTube channel Decoding Sports. तो दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं LNIPE BPEd Entrance 2022 के बारे में, ठीक है। आपको दिख रहे होंगे स्क्रीन पर कुछ पॉइंट्स हैं, उन पॉइंट्स के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। पहला पॉइंट है आपके एडमिशन फॉर्म कब आएंगे। दूसरा पॉइंट है आपका एडमिशन प्रोसेस क्या रहेगा। Third point is written test का आपका सिलेबस क्या रहेगा। और चौथा पॉइंट है आपका कौन-कौन से गेम से आप स्किल टेस्ट दे सकते हैं। और पांचवा पॉइंट रहेगा आपका how to prepare for entrance exam. तो दोस्तों हम लोग एक एक पॉइंट के बारे में डिटेल से बात करते हैं। पहला पॉइंट में हमारा है एडमिशन फॉर्म कब आएगा। दोस्तों जो 2022 का BPEd Entrance का आपका एडमिशन फॉर्म आपको मिड जून के बीच में देखने को मिल जाएगा। नया प्रोस्पेक्टस रिलीज होगा और जो आपका एडमिशन का प्रोसेस है ये आपका अगस्त तक चलेगा, ठीक है। जैसे ही आपका कोई भी अपडेट आएगा कॉलेज की तरफ से हम आपको अपडेट कर देंगे। चलते हैं हम सेकंड पॉइंट की तरफ। सेकंड पॉइंट में दिया हुआ है हमारा एडमिशन प्रोसेस क्या रहेगा। दोस्तों कोविड के पहले हमारा फिजिकल टेस्ट होता था, ठीक है। जब से कोविड आया है फिजिकल टेस्ट को नहीं करवाया जा रहा है। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं अभी भी कोविड के केसेस बढ़ते ही जा रहे हैं, तो मोस्ट प्रोबेबली इस साल भी फिजिकल टेस्ट के चांसेस बहुत ही कम हैं, ठीक है। जैसा भी चेंजेस आएंगे प्रोस्पेक्टस में वो तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा। फिर भी जो आपका इसके अलावा जो प्रोसेस रहेगा उसके बारे में आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। रिटन टेस्ट होगा आपका 40 नंबर का और स्किल प्रोफिशिएंसी टेस्ट होगा आपका 60 नंबर का, ठीक है। कुल मिलाकर आपके 100 नंबर होंगे जिसका आपको मेरिट लिस्ट में जोड़कर आपका रैंक आएगा। चलते हैं थर्ड पॉइंट की तरफ, आपका रिटन टेस्ट का सिलेबस क्या रहेगा। दोस्तों आपके रिटन टेस्ट में का सिलेबस में आप लोगों ने देखा होगा जैसे पिछले साल था वही सेम रहने वाला है। General awareness, GK sports, reasoning. 2-3 साल पहले इंग्लिश भी आता था पर आजकल नहीं आ रहा है, ठीक है। पर अगर प्रोस्पेक्टस में कुछ चेंजेस आई ऊपर नीचे तो आपको अपडेट कर देंगे, पर बेसिक बेसिक आपका ये चीज़, ये तीन चीज़ आपका सिलेबस में रहेगा ही रहेगा। जनरल अवेयरनेस, जनरल अवेयरनेस में क्या क्या आता है दोस्तों आपका नॉर्मल जीके आता है और current affairs, GK sports के बारे में तो आपको पता ही होगा, और एक रहा रीजनिंग। चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। क्वेश्चन नंबर 4 में हमने आपके सामने पेश किया है कौन-कौन से गेम से आप स्किल टेस्ट दे सकते हैं। दोस्तों लास्ट ईयर के जो प्रोस्पेक्टस रिलीज हुआ था उसमें काफ़ी सारे इंडिविजुअल स्पोर्ट्स को हटा दिया गया था, ठीक है। तो अब जो आप गेम्स में स्किल टेस्ट दे सकते हैं वो आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। ये 20 गेम्स हैं, इन्हीं गेम्स के ऊपर आप स्किल टेस्ट दे सकते हैं।
वो गेम्स हैं badminton, basketball, cricket, football, gymnastics, handball, hockey, judo, kabaddi, kho kho, power lifting या weight lifting, squash, swimming, table tennis, tennis, track and field, volleyball, yoga, archery and cycling. तो दोस्तों जो हमारा पांचवा पॉइंट है, how to prepare for entrance exam. अगर आपको LNIPE BPEd entrance की तैयारी करनी है तो क्या करें? दोस्तों हम आपको इस एग्ज़ाम की कंप्लीट तैयारी करा देंगे। आप हमारा व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं और जल्दी हम अपने क्लासेस को भी शुरुआत कर देंगे। मेरे पास कुछ नोट्स पड़े हुए हैं, इस एंट्रेंस को आपको देने के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, तब तक आप उसे पढ़ सकते हैं। अगर आपको वो सब भी चाहिए तो आप हमारा व्हाट्सएप ग्रुप में आपको अवेलेबल करा दिया जाएगा। तो दोस्तों यही था आज के वीडियो के बारे में। Thank you for watching this video. Stay home, stay safe. जय हिंद।